और मेरे प्यारे बच्चों, BANKING से आपको पता है कि बैंक में सबका अकाउंट खुला हुआ है, ठीक है भाई। सो हम ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके सीधे मुद्दे की बात पे आएंगे। और मुद्दे की बात क्या है मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको बताता हूँ। <coughs> यहाँ पे सीधे सीधे चार प्रकार के क्या होते हैं, four types of, four types of bank accounts होते हैं, ठीक है भाई। तो पहला क्या है, फोर टाइप, बेसिकली चार बैंक अकाउंट होते हैं, ठीक है ना, ठीक है, four different types of account होते हैं। तो मैं चार लिखने वाला हूं यहाँ पे, और जिस, जिसको हमें डीपली पढ़ना है वो है हमारा आरडी अकाउंट, ठीक है भाई। जिसको हमें डीपली पढ़ना है वो हमारा क्या है, आरडी अकाउंट है, ठीक है भाई। तो अभी फिलहाल आपको ऊपर ऊपर की नॉलेज देने वाला हूं मैं, ठीक है। चार हमारे क्या होने वाले बैंक अकाउंट होते हैं। पहला क्या होता है हमारा सेविंग, सेविंग अकाउंट, ठीक है, यस बिल्कुल सही। पहला होता है हमारा सेविंग अकाउंट, दूसरा होता है हमारा करंट अकाउंट, ठीक है भाई। तीसरा हमारा जो होता है वो होता है फिक्स्ड डिपॉजिट, एंड फोर्थ होना हमारा आरडी अकाउंट, ठीक है। और जिसके बारे में हम बच्चों पढ़ने वाले हैं ना, वो बेसिकली फोर्थ वाला पार्ट है, बस सिर्फ आरडी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं और किसी चीज के बारे में हम पढ़ेंगे नहीं। और जो जो आपके सिलेबस में है बस सिर्फ वही कराएंगे, फालतू की बात नहीं होगी, सीधे सीधे पॉइंट टू पॉइंट में आएंगे। क्योंकि ये चैप्टर जो है ना बड़ा ही इजी चैप्टर है और इस चैप्टर को हम अच्छे से कर देंगे आज खत्म, ठीक है भाई। तो सबसे पहले आरडी अकाउंट क्या होता है उसके बारे में पहले जान लेते हैं, क्योंकि हमने इसी के बारे में पढ़ना है। रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट क्या होता है वो हम पहले देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट के बारे में हम जान लेते हैं कि रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों। लेट सपोज मैं बैंक में, मैं, आ, मैं बोल सकता हूं अपने आप को, मैं बैंक में, बैंक में हर मंथ, बैंक में हर मंथ लेट सपोज मैं हजार रुपए डला रहा हूं। कितने? हजार रुपए। हर मंथ की एक तारीख को बैंक में मैं हजार रुपए डलाता हूं, ठीक है। तो रिकरिंग अकाउंट क्या होता है, रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट क्या होता है, एवरी मंथ एक फिक्स तारीख होती है कि मैं उस तारीख पे क्या हो गया, मैं हजार रुपए डलाऊंगा। और एक फिक्स टाइम होता है कि कितने साल तक, लेट सपोज मैं दो साल तक, टू इयर्स तक मैं क्या करा, हजार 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 रुपए डलाया। अभी आप सिंपल सी बात, लॉजिकल, अभी अभी ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, एक सिंपल सी बात लेकर चल रहा हूं मैं। आरडी के बारे में पढ़ाऊंगा क्योंकि इसी से क्वेश्चन बनने, इसी पे ही है सारा, ठीक है। पहले तो BANKING अलग प्रकार की होती थी, चार्ट शीट बनानी पड़ती थी, अब जो BANKING है बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ पे सिर्फ आरडी के बारे में पूछेगा वो आपसे, तो जो पूछेगा वही बताएंगे और ज्यादा टाइम बिल्कुल भी आपका खराब नहीं करेंगे, बिल्कुल पाप नहीं लगाना मुझे अपने आप को, ठीक है ना भाई।
आपका टाइम वेस्ट करके बिल्कुल पाप नहीं लगाना। तो भाई मेरा नाम है anirudh, मैंने बैंक में हर महीने में हजार रुपये दिलाता हूँ, ठीक है भाई, बिल्कुल भाई फील करो बिल्कुल अच्छे से। हजार रुपये में हर महीने दिलाता हूँ, दो साल तक मैंने हर महीने हजार रुपये दिलाए, ठीक है भाई। अब बहुत प्यार से देखना, हर महीने थाउजेंड रुपीज मैं हर साल हर महीने दिलाता हूँ। तो भाई फर्स्ट मंथ के लिए मैंने कितने रुपए दिलाए, हजार रुपये। फिर ऐसे ही मैंने सेकंड मंथ के लिए फिर मैंने कितने रुपए दिलाए, हजार रुपए। अब यहां पे मैंने क्या बोला मेरे प्यारे बच्चों, मैंने यहां पे आपको ये बोला कि मैंने दो साल तक पैसे जमा किए। भाई एक साल में मुझे पता है कितने मंथ होते हैं, बारह मंथ। तो भाई दो साल में कितने मंथ हो गए भाई, चौबीस मंथ होंगे कि नहीं होंगे भाई। तो ऐसे ही मेरे प्यारे बच्चों मैंने एक मंथ, दो मंथ, तीन मंथ ऐसे करके मैंने ट्वेंटी फोर मंथ तक, ट्वेंटी फोर मंथ तक मैंने हजार रुपए डिपॉजिट कराए। यहां तक सबको क्लियर है? ट्वेंटी फोर मंथ तक मैंने हजार रुपए दिलाए, तो यहां तक तो मेरे ख्याल से किसी को दिक्कत नहीं है। क्या कह रहे हैं बच्चे? अभी BANKING की क्लास चल रही है, आईसीएसई की, सीबीएसई की क्लास नहीं है। Okay, you are new, okay very good Pritam, please subscribe and share with your friends. Okay, तो यहां पे देख सकते हैं आप कि मैंने क्या किया, हर मंथ क्या किया, मैंने हर मंथ क्या किया, हजार रुपए डिपॉजिट कराए दो साल तक। हर मंथ की बात कर रहा हूं, तो रिकरिंग डिपॉजिट क्या होता है, हर मंथ मैंने पैसे डिपॉजिट करा रहा हूं, हजार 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 रुपए लग कर, मान लो, ठीक है भाई, मान लो, वैसे तो नहीं करा रहा हूं पर करेंगे कभी ना कभी, ठीक है भाई, यहां तक क्लियर है। तो यहां पे अगर मेरे को इंटरेस्ट, मेरे को अब, अब जो मैंने पैसा डिपॉजिट किया उसमें मुझे इंटरेस्ट भी तो मिलना चाहिए ना भाई। बैंक करता क्या है यार, बैंक क्या करता है भाई, बैंक, बैंक रेगुलेट कैसा होता है ये बताओ ना भाई। मैं क्या कर रहा हूं, बैंक से लोन ले रहा हूं, बैंक मुझे क्या दे रहा है, लोन दे रहा है, और फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, उसी लोन पे उस पे पैसे देने पड़ेंगे, इंटरेस्ट लगता है मेरे पे जो मुझे देना पड़ता है। या फिर क्या करते हैं हम, हम बैंक में पैसे जमा करते हैं। जब बैंक में पैसे जमा करते हैं तो बैंक भी हमें क्या देता है, इंटरेस्ट देता है। तो इसीलिए बैंक चलता है, ठीक है, इसीलिए बैंक रेगुलेट होता है, पैसा हेर फेर होता है, बैंक चलता है इसीलिए। तो यहां पे देखो मैं क्या करूंगा, जब मैं पैसे डिपॉजिट कर रहा हूं तो यहां पे देखो मैंने दो साल तक कितने, दो साल तक कितने पैसे जमा करे, बहुत अच्छे से देखना, दो साल तक मैंने हर मंथ अगर मैं हजार रुपए डिपॉजिट कर रहा हूं तो दो साल तक कितने पैसे जमा करूंगा मैं, तो भाई आपको पता है चौबीस मंथ तक करना पड़ेगा, चौबीस इंटू हजार कर दो, ठीक है भाई, तो मैं चौबीस हजार रुपए दो साल में मेरे जमा हो जाएंगे। यहां तक क्लियर है? मतलब दो साल में मैं चौबीस हजार रुपए का कर लूंगा। अब यहां पे बहुत अच्छी सी चीज है, यहां पे बहुत अच्छी सी चीज है कि भाई मुझे दो चौबीस हजार तो मुझे मिले ही मिले, साथ में कुछ इंटरेस्ट भी तो बैंक देगा और किसी रेट में इंटरेस्ट देगा बैंक। बिल्कुल सही बात है, हर्ष इज राइट। भाई जब मैं दो साल के लिए इन्वेस्ट कर रहा हूं पैसा, या दो साल के लिए मैं लगातार हजार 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 रुपए दे रहा हूं दो साल के लिए, मतलब चौबीस मंथ तक मैंने हजार रुपए दिए, तो यहां तो मेरे चौबीस हजार हो गए, साथ में मुझे बैंक इंटरेस्ट भी तो देगा किसी रेट पे। अब उसको समझते हैं क्या है ड्रामा वो, ठीक है भाई। तो सबसे पहले इंटरेस्ट क्या होता है, हमने बचपन में पढ़ा था कि सर इंटरेस्ट होता है P into R into T upon hundred, यही होता है ना, P R T upon hundred, ठीक है ना। तो अगर मैंने बोला सर इंटरेस्ट क्या होता है, मैंने बोला भाई सर इंटरेस्ट क्या होता है, सर ने बोला जी भाई P R T upon hundred, principal into rate into time, है ना। अब जो बैंक होता है वो कोई रेट भी देता है हमें। जो अच्छा एक और चीज, जो बच्चे प्रीवियस सेशन मिस किया है जिन्होंने, सो आप प्लीज वहां पे जाइए और आपके जो फ्रंट पेज होगा GENIUSCLASSES का, वहीं पे पास्ट लिंक्स है, ठीक है ना, प्रीवियस लिंक्स है, वहां पे आप जाके सारे लिंक वॉच आउट कर सकते हो, आपको ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ, अ, प्रीवियस लिंक का वहां पे पेज है तो आप वहां पे जा सकते हैं। आज बच्चे रॉय आज तीन क्लास में ले गया हूं और मैं बड़ा ही थक चुका हूं, अब कल तीन क्लास और लूंगा और परसों भी तीन क्लास और लूंगा, ठीक है भाई। आपका मैथ्स का पूरा सेशन मैं खत्म कराऊंगा भाई, टेंशन मत लो, ठीक है। तो यहां पे हमने देखा, अब मेरा इंटरेस्ट क्या हो, देखो मुझे पता चल गया कि भाई चौबीस सौ तो चौबीस हजार तो मेरे बनने ही है दो साल में, तो पर मुझे बैंक कुछ इंटरेस्ट भी तो देगा उस पर, है ना भाई। बैंक मान लो मुझे कुछ इंटरेस्ट दे रहा है और मैं मान के चलता हूं कि जो मेरा बैंक है ना, जो मेरा बैंक है ना वो मुझे कितने का इंटरेस्ट दे रहा है, लेट सपोज कर लो मुझे पांच परसेंट का इंटरेस्ट दे रहा है बैंक, मान के चल लो मुझे पांच परसेंट का इंटरेस्ट दे रहा है, तो मैं कर लेता हूं इंटरेस्ट इक्वल्स टू प्रिंसिपल था मेरा हजार इंटू रेट था मेरा पांच percent upon five percent upon hundred into, अब टाइम देखो, टाइम कितना है मेरे प्यारे बच्चों, टाइम कितना है देखो, मैंने पहले मंथ के लिए किया, फिर दूसरे मंथ के लिए किया, फिर तीसरे मंथ के लिए किया, फिर चौथे मंथ के लिए किया, फिर पांचवे, फिर ऐसे करते करते कितने मंथ के लिए किया। तो देखो मेरे लिए पहले मंथ की बात कर रहा हूं, अगर मैं ईयर की बात नहीं कर रहा हूं, मंथ कर रहा हूं, तो वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है भाई। पहले मंथ की बात कर रहा हूं, पहले मंथ की बात कर रहा हूं, देख रहे हो, पहले मंथ की बात कर रहा हूं, यहां तक क्लियर है। प्लस अब मैं सेकंड मंथ की बात करूंगा, ये पहले मंथ की बात थी, first month, please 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 देख लो यहां पे। अब मैं जब सेकंड मंथ में पैसे डिपॉजिट कराऊंगा तो इंटरेस्ट कितना होगा, वही थाउजेंड इंटू पांच upon hundred into two upon twelve, and similarly चलता जाऊंगा चलता जाऊंगा चलते जाऊंगा चलते जाऊंगा, और कितना हो जाएगा भाई, हजार इंटू पांच अपॉन सौ इंटू कितना, 24 अपॉन 12। क्लियर है यहां तक? सो ये देखो, ये मेरा इंटरेस्ट है। अब इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला होता है मेरे प्यारे बच्चों, इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला होता है, बड़े ही प्यार से आपने वो देखा होगा। इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, जल्दी जल्दी बताओ मुझे क्या होने वाला है इंटरेस्ट का फॉर्मूला। यस, फटाफट फटाफट। Interest equals to P into R into R upon hundred, और यहां पे देखो N, N plus one divided by two. अब यहां पे देखो ये ड्रामा क्या हुआ, ये ड्रामा क्या हुआ, ये ड्रामा आया कहां से, ये ड्रामा कहां से आया। अब ध्यान से देखो, जब मैंने थोड़ा ऊपर अगर मैं ले जाता हूं और मैं जब इनमें से इसको देखो, इनमें से देखो, देखो ये तो मेरा पी है, ये मेरा आर है, और देखो टी जो है ना, ये जो टी है ना, ये वन अपॉन ट्वेल्व, फिर टू अपॉन ट्वेल्व, ये इस ट्वेल्व को भी बाहर ले लो। देखो इन सब में बारह कॉमन है, तो मैं अगर ऐसा करूं, अगर मैं ऐसा करूं, अगर मैं ऐसा करूं, ऊपर वा-, वाले को लेकर चलूं, थाउजेंड इंटू पांच अपॉन हंड्रेड इंटू बारह, ठीक है, बारह, ठीक है। फिर मैं यहां पे क्या करता हूं, देखो इन सब में से मैं क्या कर लेता हूं, कॉमन ले लेता हूं। अब यहां पे आप देख सकते हो कि ये one plus two plus three plus four ऐसे करके सारे कॉमन आ जाने वाले हैं मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है भाई। तो यहां पे आप देखोगे ये पूरा का पूरा क्या बन गया मेरा, एक नेचुरल नंबर बन जाएगा भाई, ठीक है ना भाई। तो ये ऐसे कुछ करके बन जाने वाला है, मैं बता देता हूं। ये ऐसा हो जाएगा one plus two plus three plus N N so four N की वैल्यू। अब ये आपको पता है कि भाई ये हमारा क्या होता है, नेचुरल नंबर का सम कहां तक जाता है मेरे प्यारे बच्चों, ये होता है N, N plus one divided by two. So ये वहीं से आया। अब अगर मैं थोड़ा सा नीचे आऊं, अब मैं अगर थोड़ा सा नीचे आऊं और अगर अब मैं इंटरेस्ट का फॉर्मूला लिखूं तो इंटरेस्ट होगा भाई मेरे पे P into R upon hundred into upon twelve N, N plus one divided by two. ठीक है भाई, एक बार क्रॉस चेक कर लो, यही है। हम्म, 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 हम्म। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल सही बात, क्या बात है। अब ये है हमारा मेरे प्यारे बच्चों इंटरेस्ट का फॉर्मूला, ठीक है भाई, ये है मेरा इंटरेस्ट का फॉर्मूला, ठीक है। यहां तक बहुत इजी है। इंटरेस्ट क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, P R N, N plus one divided by two into twelve into hundred. अब यहां पे आप बहुत अच्छे से देखोगे कि ये जो एन है ना, ये एन क्या है मेरा, number of months, number of months. Clear है कि नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, क्लियर है कि नहीं है? बहुत ही इजी टॉपिक है ये, बहुत ही इजी टॉपिक है, सबसे ज्यादा स्कोरिंग चैप्टर है ये। ये मतलब ये लगा लो आपकी ना, आप MCQ देख के बता दोगे कि भाई कौन सा सही है, MCQ देख के बता दोगे कौन सा सही है। क्लियर है कि नहीं है यहां तक? तो यहां पे हमारा ये हो गया। अब हम आते हैं मैच्योरिटी वैल्यू।
मैच्योरिटी वैल्यू क्या होती है भाई? मैंने आपको बताया कि भाई मेरी मैच्योरिटी वैल्यू क्या होगी। भाई एक बात सुनो, मैंने दो साल तक ना हर मंथ मैंने हजार रुपए जमा किया भाई, हर मंथ हजार रुपए जमा किया, तो मेरी मैच्योरिटी वैल्यू क्या हो गई भाई? प्रिंसिपल इंटू कितना मंथ के लिए मैंने जमा किया और बैंक ने मुझे कितना इंटरेस्ट दिया, बैंक ने मुझे कितना इंटरेस्ट दिया। तो मेरी मैच्योरिटी वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों कि मैंने कितना पैसा बैंक ने मुझे दे दिया, कि भाई मैंने कितने नंबर ऑफ मंथ के लिए पैसे को मैं मल्टीप्लाई करूँगा प्लस बैंक कितना इंटरेस्ट दे रहा है। तो ये होता है मैच्योरिटी वैल्यू कि जब मैं दो साल बाद बैंक में जाऊँगा ना बड़े खुशी से, खुशी मन से कि लाओ भाई हमको हमारा पैसा दे दियो, तो जब मैं वहाँ जाके बोलूँगा ऐसे तो वो क्या करेगा, जितने पैसे मैंने दो चौबीस, जितने मैंने दो साल में पैसे जमा करे वो तो देगा ही देगा, साथ में क्या देगा बच्चों, इंटरेस्ट भी देगा बैंक में। ठीक है भाई, इंटरेस्ट भी देगा बैंक मुझे। तो यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा, क्लियर है ना, सिंपल। तो देखो कितना इजी है भाई ये। तो यहाँ पे अभी हम एक चीज देखते हैं, हाँ प्लस इंटरेस्ट। भाई एक चीज देखते हैं, अब थोड़ा सा टेक्निकल में चल लेते हैं, थोड़ा टेक्निकल में अब मैं आपको ले जाता हूँ और थोड़ा सा एक टेक्निकल बात मैं आपको करवा देता हूँ, ठीक है। एक टेक्निकल बात, एक टेक्निकल बात बहुत इजी है ना, देखो वही तो मैं कह रहा हूँ, बहुत इजी है, बहुत इजी है। अब, अब एक, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, वेयर इज माय मेंबर, कहाँ गए मेंबर? अच्छा श्रीमन को ले लेते हैं। अच्छा ये श्रीमन मैंने लिया, ठीक है भाई। अब श्रीमन का उदाहरण दे रहा हूँ मैं, बहुत अच्छे से देखना। श्रीमन ने दो साल तक, श्रीमन ने दो साल तक हर मंथ हजार रुपए डिपॉजिट कराए। श्रीमन ने दो साल तक, प्लीज सुन लो, श्रीमन ने दो साल तक हजार रुपए डिपॉजिट कराए। क्लियर है? क्लियर है? अब मुझे इसकी श्रीमन की मैच्योरिटी वैल्यू क्या होगी मेरे प्यारे बच्चों, देखो देखो श्रीमन की मैच्योरिटी वैल्यू क्या होगी, अब ध्यान से देखो भाई। यहाँ पे ना मैच्योरिटी वैल्यू का फॉर्मूला होता है principal into number of months plus interest. तो भाई मैच्योरिटी वैल्यू निकालने के लिए ये चीज तो मेरे पे है, कौन सी चीज, ये दोनों तो मेरे पे है, प्रिंसिपल भी है और नंबर ऑफ मंथ्स भी है, बट मेरे पे इंटरेस्ट नहीं है। तो पहले मुझे इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा भाई, तब जाके मेरी मैच्योरिटी वैल्यू निकलेगी। तो चलो इंटरेस्ट निकाले, क्या निकाल दें? अरे बताओ ना। तो चलो निकालते हैं, इंटरेस्ट निकालते हैं। और बच्चों हमें पता है कि भाई पी आर और टी के जगह मैं लिखूंगा N, N plus one divided by two, नीचे लिखूंगा किससे, बारह इंटू हंड्रेड। क्लियर है भाई? अब मैं निकालता हूं इंटरेस्ट। अब यहां पे प्रिंसिपल है मेरे पे हजार, रेट कितना है, रेट लेट सपोज कर लो बैंक ने जो रेट डिसाइड किया वो किया मेरे बच्चों पांच परसेंट, ये आपको बैंक देता है रेट, ठीक है। वैसे आपको एग्जाम में पता चलेगा कि रेट पांच परसेंट है, दस परसेंट है, हजार परसेंट है, है ना, कुछ भी दे सकता है रेट वो आपको। हजार परसेंट होता तो फिर तो बैंक चंदन लग जाता <laughs> भाई। तो भाई पांच परसेंट ले लिया into number of months. N क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, एन होता है मेरे पे नंबर ऑफ मंथ्स, ठीक है भाई। दो साल है तो एक ईयर में होते हैं मेरे पे बारह मंथ्स, तो भाई टू इयर्स में हो जाएंगे ट्वेंटी फोर मंथ्स, तो एन हो जाएगा मेरे पे ट्वेंटी फोर। तो मैं लिखूंगा twenty four multiply by N plus one twenty five whole divided by hundred into बारह इंटू दो। चलो भाई फटाफट फटाफट बताओ इंटरेस्ट कितना आ रहा है भाई। भाई यार ये ना ये, ये काम नहीं होता भाई, जीरो से जीरो कैंसिल आउट, और, अ, ये हो जाएगा भाई, हाँ ये पूरा इससे कट गया भाई। और अच्छा जी कितना आ रहा है भाई जल्दी बताओ। हम्म, और कुछ कट रहा है क्या? नहीं यार भाई ये भी कट रहा है, फाइव फाइव जा twenty five twenty twenty five two five two जा फाइव टू जा ten eleven twelve one one two five zero, one two five zero मेरा इंटरेस्ट आ रहा है जी, वन टू फाइव जीरो मेरा इंटरेस्ट आ रहा है। अब मुझे मैच्योरिटी वैल्यू निकालनी है। अब यहां पे एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, जब श्रीमन गया, जब श्रीमन अब बैंक में जाएगा ना दो साल बाद, हमको हमारा पैसा दे दियो, जब ये बैंक में दो साल बाद जाएगा अपनी शक्ल लेके कि भाई मैंने इतने पैसे जमा करे थे हर साल, तो जब श्रीमन बैंक में जाएगा तो बैंक वाले क्या बोलेंगे, आओ सर आइए आपका इंतजार था, है ना भाई। तो जब श्रीमन को ये देखेंगे तो भाई सबसे पहले क्या करेगा बैंक वाला, भाई इंटर कि, प्रिंसिपल कितना था इसका, हजार था, नंबर ऑफ मंथ कितने कितने आ, साल के लिए इसने किया, कितने मंथ तक किया इसने डिपॉजिट, ट्वेंटी फोर तक, ट्वेंटी फोर तक, प्लस इंटरेस्ट कितना था वन टू फाइव जीरो। तो भाई देखो चौबीस हजार तो इसका हक था ही था भाई, चौबीस हजार तो देने ही पड़ेंगे, प्लस साथ में बैंक ने कितना पैसा दिया, वन टू फाइव जीरो और दे दिया। तो भाई अब इन दोनों को ऐड कर लो और श्रीमन को मिल जाएंगे कितने पैसे, जीरो पाँच दो, आ, पाँच दो। और जब ये श्रीमन के पास पैसे आए तो हमें पता चल गया था कि श्रीमन के पास ये पैसे आ चुके हैं। सो हम क्या गए, बैंक के बाहर हमने डेरा लगा रखा था और उसका बैग ले गए हम लोग हा हा हा, दो साल की मेहनत गायब। तो ये हमारा जो आंसर है, ये करके हमारी क्या है, मैच्योरिटी वैल्यू है। This is my maturity value. तो ये समझ में आया, ठीक है। ये इसका हक था 24,000 और बैंक ने इसको 1250 का इंटरेस्ट दिया, ठीक है भाई, ठीक है। वो रेट पे डिपेंड करता है, बिल्कुल सही बात है ना। तो देखो श्रीधर के साथ हो गया धोखा, अब किसी और के साथ धोखा करेंगे अभी हम, ठीक है। यहां तक क्लियर है? बहुत ही नकली है यार, इससे नकली ना कोई चैप्टर नहीं है। मैं आपको ट्रस्ट मी बच्चों, इतना नकली चैप्टर है ना ये, मतलब इससे नकली नहीं है कोई चैप्टर। BANKING इतना इजी चैप्टर है। तो चलो अब ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, BANKING के क्वेश्चन करते हैं जरा फटाफट, है ना। अब लूटते हैं हम दूसरों को। हा हा हा। अब देखो ये MCQs है, ठीक है। अब ये MCQ, अब यहां पे देखो मिस्टर शर्मा डिपॉजिटेड पांच सौ रुपए। अब देखो शर्मा जी को लूटेंगे हम। शर्मा जी ने पांच सौ रुपए डिपॉजिट किए, हर मंथ डिपॉजिट किए शर्मा जी ने, ठीक है। दो साल के लिए डिपॉजिट किए शर्मा जी ने। If the bank pay interest at a rate of सात परसेंट, बैंक सात परसेंट का इंटरेस्ट देता है शर्मा जी को, तो उसकी मैच्योरिटी वैल्यू निकालो। अब यहां पे देखो ना, बहुत बच्चे जो स्मार्ट हैं मेरे तरह, वो क्या करेंगे, वो, वो ना देखो इसी से खेल लेंगे। किससे? ये ऑप्शन है ना, इसी में खेल जाएंगे वो। देखो मैच्योरिटी वैल्यू पूछा है, तो मैच्योरिटी वैल्यू क्या होती है, P into N plus interest. तो भाई सबसे पहले मैच्योरिटी वैल्यू पूछिए। अगर किसी पे थोड़ा सा भी दिमाग है ना, रत्ती भर का भी दिमाग है, तो भाई वो पूरा सॉल्व नहीं करेगा, वो MCQ के साथ खेलेगा। अब यहां पे देखो P है मेरे पे कितना 500 और N कितना है 24, तो कर लो जरा मल्टीप्लाई, कितना आ रहा है मल्टीप्लाई करके जल्दी देखो, फाइव फोर जा ट्वेंटी और फाइव टू जा टेन, इलेवन, ट्वेल्व, बारह हजार। भाई बारह हजार प्लस इंटरेस्ट। अब देखो कितने शाणे बच्चे हैं ये कि जिन्होंने इंटरेस्ट भी निकाल लिया। भाई हम ना चलाकी करके चलते हैं यहाँ पे, हम चलाकी करेंगे और हम ना ऐसे काम नहीं करेंगे, ये भी करवाऊंगा और चलाकी भी करवाऊंगा। देखो भाई मुझे मैच्योरिटी वैल्यू चाहिए थी, समझ में आ रहा है। अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ मेरे प्यारे बच्चों, भाई बारह हजार तो भाई उसको बारह हजार तो मिलने ही मिलने हैं भाई, उसके साथ कुछ बैंक इंटरेस्ट भी तो देगा। तो देखिए बारह हजार है क्या? बिल्कुल गलत। ये बारह हजार है क्या? नहीं है। ये दस हजार है? नहीं है। भाई बारह हजार से एक ही बड़ा है, तो ऑब्वियस सी बात है ऑप्शन डी हो जाएगा भाई। करने की भी, छूने की भी जरूरत नहीं है, जो आप इंटरेस्ट निकाल लो दड़ा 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 इतना बड़ा, सिंपल है। तो ये ऐसे करके आपको कैसे खेलना है, इसके साथ खेलना पड़ेगा। थोड़ा सा दिमाग लगता है इन चीजों में, जो आपके पास है। मुझसे ज्यादा अच्छा दिमाग आप लोगों के पास है, हमारा दिमाग तो।
समझ रहे हो कहाँ है? अब देखो शर्मा जी ने इतने पैसे ले लिए तो ऑप्शन डी होगा, और इसी के भरोसे बैठे थे हम भाई, है ना। जैसे ही पैसे बाहर निकले तुरंत गायब, tata bye bye good bye. ठीक है भाई, तो ऐसे करके आपको थोड़ा सा शॉर्टकट ट्रिक भी लगानी है, ट्रिक होती है, थोड़ा दिमाग भी लगा लो। अगर मैच्योरिटी वैल्यू पूछी है ना, अगर मैच्योरिटी वैल्यू पूछी है ना, तो थोड़ा ऐसा करके दिमाग भी लगा सकते हो आप लोग। हाँ, अगर यहां पे नन आता, एन ओ एन ई, फिर तो भाई पूरा ही करना पड़ता, तब ज्यादा दिमाग लगाओगे ना भाई तो tata bye bye good bye, good, good bye हो जाएगा तुम्हारा। अगर ऐसे करोगे तो गलत हो जाएगा भाई काम, ठीक है ना भाई। चलो भाई देखो कितना इजी क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं और अब हम लूटते हैं <laughs> यार, राम को नहीं लूटेंगे यार, रावण लिख देते हैं इस पे। चलो भाई, चलो भाई इसको लूटते हैं अब हम। फटाफट बताओ क्या होने वाला है। मुझे इसने क्या बोला, फाइंड प्रिंसिपल, मुझे प्रिंसिपल निकालना है। क्या निकालना है भाई, मुझे प्रिंसिपल निकालना है। क्या बात है, ही गेट्स इतना as a interest at a time of maturity, मतलब मुझे इंटरेस्ट तो गिवन है भाई 8325, मुझे टाइम भी गिवन है 3 इयर्स, तो 3 इयर्स मतलब क्या, 3 इयर्स मतलब क्या, मतलब 3 इंटू बारह, थ्री टू जा सिक्स, थर्टी सिक्स मंथ्स। तो मतलब मेरे पे जो एन आ गया वो 36 मंथ्स आ गया। रेट भी गिवन है 7.5। और जी कर लो जल्दी, अब क्या दिक्कत है। तो निकालना क्या है जी, मुझे फाइंड प्रिंसिपल निकालना। देखो भाई इससे इजी क्वेश्चन तो है ही नहीं भाई कोई। देखो इंटरेस्ट होता है बच्चों P into R into N, N plus one upon two into twelve into hundred. अब यहां पे देखो सब कुछ आपको गिवन है भाई, सब कुछ आपको गिवन है भाई। इंटरेस्ट आपको दे रखा 8325, प्रिंसिपल आपको नहीं दे रखा, प्रिंसिपल को ऐसे ही रहने दो भाई। 7.5 इंटू एन है 36 into 37 whole upon 10 into 12 into 2। Point हटाया भाई, एक जीरो लगाया नीचे। अब दिल पे पत्थर रख के हमने क्या करना है मेरे प्यारे बच्चों, दिल पे पत्थर रख के हमने क्या करना है मेरे प्यारे बच्चों, ब्रेकअप कराना है, है ना। पी का, पी का ब्रेकअप कराएंगे तो क्या होगा भाई, पी हो जाएगा दुनिया से अकेला। तो भाई इन सब को उठा के इधर शिफ्ट कर दो, तो ये हो जाएगा 8325 into thousand into twelve into two whole upon seventy five into thirty six into thirty seven. और भाई मुझे अब ये सॉल्व करने के लिए मत बोलना क्योंकि मुझे आता भी नहीं है। फटाफट बताओ, ये मैथ्स के बच्चे तुम हो, हम तो।
जल्दी जल्दी करो फटाफट, कितना आने वाला है, और जब इसका आंसर आ जाएगा बता देना मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी जल्दी भाई। अब मैं थोड़ा पानी पीता हूँ। देखो इतना नकली टॉपिक है ना यार ये, क्या बोलूं मैं, मतलब कोई शब्द ही नहीं है भाई इसके। अरे आदित्य भाई, अरे आदित्य तुम्हारा ही तो इंतजार था मैं बेटा, तीन दिन से बोल रहा हूं मैं, तीन दिन है तुम पे, और हर दिन मैं तीन चैप्टर कराऊंगा क्योंकि आपके नौ चैप्टर आ रहे हैं, ठीक है। अब आपके नौ चैप्टर आ रहे हैं तो आज मैंने तीन चैप्टर करा दिए लाइव में, कल मैं तीन चैप्टर कराऊंगा और संडे को भी मैं तीन चैप्टर कराऊंगा, जिससे आपका पूरा मैथमेटिक्स कंप्लीट हो जाएगा। जो लाइव पढ़ना चाहते हैं वो यहाँ आ जाओ, जो प्री रिकॉर्डेड चाहते हैं वो लिख लो GENIUSCLASSES anirudh by any topic, जो भी लिखना है लिख लो, वहां पे आपको सब चीज मिलेगा। आपको लाइव भी मिल रहा है, आपको ऑफलाइन भी मिल रहा है, आपको हर चीज मिल रहा है। और जिसको नहीं करना वो बिल्कुल भी मत करो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है भाई। सो यस, जो करेक्ट आंसर है वो दो हजार आएगा भाई। काट पीट तुम कर लेना, ये काम हमारा नहीं है, गलत काम नहीं करता भाई मैं, काटने उठने वाले काम बिल्कुल नहीं, ना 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 भाई बिल्कुल नहीं। पानी पीता हूँ पहले। तो भाई ऐसे क्वेश्चन आने वाले हैं मेरे प्यारे बच्चों, ऐसे क्वेश्चन आने वाले हैं मेरे प्यारे बच्चों। सो आपको पता चल गया होगा, थोड़ा सा मजा आ रहा है, थोड़ा लग रहा है कि हाँ यार अब बैंक में मैं अच्छा कर सकता हूँ, है भाई, लुटेरा बन सकता हूं मैं, है भाई। ऐसे काम मत करना भाई, इतना अच्छा पढ़ रहे हो, है भाई, जेल में चक्की पीसिंग पीसिंग। हा, हा, हा। चलो भाई ये वाला क्वेश्चन करते हैं, और इसमें क्या बोल रहा है ये, और ये हमारा जो देख लेते हैं भाई क्या है। चलो जल्दी जल्दी अब इसको करते हैं, जरा फटाफट बता दो। बिल्कुल नहीं करनी भाई, बिल्कुल नहीं करनी है ना। आजकल सब क्या है ना, गाना गा रहे हैं सब, है बेला चाओ बेला चाओ बेला चाओ चाओ, और बेटा बेला चाओ गा रहा है वो जेल भी जाता है बेटा, फिर गोली भी लगती है उसे। चलो फटाफट बताओ, बहुत मजाक हो गया। Mrs Rani deposited two five zero zero per month, तो मतलब जो मेरा प्रिंसिपल है वो है दो सौ पचास रुपये। टाइम है मेरे पे one year, one year which means जो मेरे पे एन है वो हो गया मेरे पे ट्वेल्व, ठीक है, ओके। और जो मेरे पे रेट है मेरे प्यारे बच्चों वो है आठ परसेंट का। अच्छा मेरा सिर ना आ जाए भाई यहाँ पे, एक मिनट, ओके ओके बिल्कुल सही बात है, ठीक है, ओके। अब मुझे निकालना क्या है, then the interest earn by her on his account, interest कितना आएगा मेरे प्यारे बच्चों। तो सिंपल इसने आई पूछ लिया मुझसे।
ठीक है, सीधे इंटरेस्ट पूछ लिया भाई इसने मुझसे, तो भाई सीधे सीधे इंटरेस्ट पूछ लिया, मतलब क्या, मतलब ये मेरे प्यारे बच्चों कि P into R into T क्या होता है, N, N plus one divided by two into twelve into hundred. क्या बात है, इंटरेस्ट निकालना है ना मेरे प्यारे बच्चों। तो भाई क्या होगा प्रिंसिपल 250, थोड़ा मैं ऊपर कर लेता हूं इसको। रेट कितना दिया भाई ने, 8% का, और 12 है मेरे पे एन, और ये हो जाएगा 13 होल अपॉन सौ इंटू बारह इंटू दो। अरे वाह भाई, 12 से 12 क्या, ये देखो ये वाले काम मुझसे करवा लो तुम, ये तो मैं तुरंत कर देता हूँ भाई। ये देखो, ये देखो क्या बात है, ये देखो भाई क्या तो बात है। और है कुछ काटने वाला? हाँ बिल्कुल हो गया। देखो ये हो गया, ये फोर इंटू पच्चीस हो गया सौ, और one three zero zero upon zero. आए हाय हाय हाय, इंटरेस्ट जो मिला ना चचा मुझे, वो मिला एक सौ तीस रुपये, एक सौ तीस रुपये चचा, एक सौ तीस रुपये आया। तो क्या है हमारा इंटरेस्ट? यस ये है भाई। तो देखो कितने नकली क्वेश्चन होते हैं भाई, मतलब BANKING एक ऐसा चैप्टर है ना भाई कि जिसने ना किया ना ये, मतलब गलत करके आ गए ना भाई, मैथ्स भाई माफ नहीं होगी, मैथमेटिक्स गलत काम हो जाएगा भाई। BANKING से नकली चैप्टर कोई नहीं है। देखो मैं तुम्हें अब लास्ट एक चीज बता।